Hello friends, welcome to S N D education. This is Devendra Heda and हम आज बात कर रहे हैं recruitment जो कि इसरो की तरफ से निकाली गई है। किन के लिए निकाला गया है तो tenth, I T I, diploma, B E, B tech, B S C holder, M S C holder, इन सभी के लिए वैकेंसीज आज की इस नोटिफिकेशन में रिलीज़ की गई है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। डेली आपके लिए रिक्रूटमेंट्स भी लेके आता रहता हूँ सुबह नौ बजे और शाम पाँच बजे। चलिए शुरू करते हैं आज का ये। हम बात कर रहे हैं इसरो की, जिसमें you are Rao satellite centre के लिए वैकेंसी निकाली गई। ये बेंगलुरु में स्टेब्लिश्ड है और इसी के साथ में 27 जनवरी 2024 से ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है। एडवर्टीजमेंट नंबर ursc 01 2024 दिया गया है। वेरियस पोस्ट जिसमें की बात कर रहे हैं साइंटिस्ट इंजीनियर एससी, जिसका पोस्ट कोड की बात की जाए तो यहाँ पर 001 एंड 002 टोटल वैकेंसीज तीन दी गई है। और इसी के साथ में M E, M tech, M S C engineering में जिन्होंने किया है विथ 60% एग्रीग्रेड है इनके पास में, या फिर सी जी पी ए या फिर सी पी ए ग्रेडिंग अगर है तो 6.5 ऑन 10 पॉइंट्स में से अगर इनके पास में है तो एलिजिबल होंगे। और इसी के साथ में यदि आपने बी ई या बी टेक भी कर रखा है तो आपके लिए 65% मार्क्स जो है on an average all semester में मांगा गया है, जिसमें कि सी जी पी ए या जो सी पी आई ग्रेडिंग है ये 6.84 आउट ऑफ आपके 10 पॉइंट्स स्केल में से होने चाहिए। एज ऑन आपका 16 फरवरी 2024 तक 18 से 30 साल तक की एज लिमिट रखी गई है, रिलैक्सेशन अलग से है, ठीक। और जिसमें कि बात की जाए आपके लिए पे लेवल मैट्रिक्स जो मिलेगा यहाँ पर आपको लेवल 10 का देखने को मिल जाता है। साइंटिस्ट इंजीनियर एससी जिसमें पोस्ट कोड 003 एंड 04 जो दिया गया है, वैकेंसी दो वैकेंसीज है, इसमें एमएससी मांगी गई है, डिग्री ग्रेजुएट की होनी चाहिए, 65% मार्क्स होना चाहिए या फिर आपका 6.84 ग्रेड होना चाहिए। और प्री एलिजिबल होंगे qualification of BSc with first class, तो इनके लिए भी 18 से 28 साल तक की एज ऑन 16 फरवरी 2024 तक की एज रखी गई है, इनको भी मिलेगा लेवल 10 का पे मैट्रिक्स। आगे की बात करते हैं तो इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि डिप्लोमा होल्डर्स के लिए एक recruitment और मैंने आपके लिए बताई है जो कि आपको अब देखने को मिल रही है। इस वैकेंसी में आपके लिए काफ़ी अच्छी recruitment है nuclear power corporation of India limited की तरफ से। ज़्यादा जानकारी के लिए आपको I card में मैंने लिंक दे दिया है, जाके मस्ट वॉच करें। बात कर लेते हैं आपके लिए टेक्निकल असिस्टेंट की, जिसमें zero eighteen, zero nineteen, zero twenty, zero twenty one and zero twenty two ये पोस्ट कोड दिए गए हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 55 देखने को मिल रही है। फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए इंजीनियरिंग फील्ड में और रिलेवेंट ट्रेड आपके पास में होनी ही चाहिए, ठीक। जिसमें कि आपके लिए 18 से 35 साल तक की एज लिमिट यहाँ पर दी गई है और लेवल 7 का पे मैट्रिक्स देखने को मिल जाता है। साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए zero twenty three, twenty four, twenty five and twenty six post code के लिए 6 वैकेंसीज हैं, जिसमें बीएससी मांगा गया है और रिकॉग्नाइज आपका जो है यूनिवर्सिटी से रिलेवेंट ट्रेड के अंदर होना चाहिए। इसमें भी आपके लिए 18 से 35 साल तक की है एज लिमिट और यहाँ पर आपके लिए लेवल 7 देखने को मिलता है।
लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए zero twenty seven post code है, जिसमें कि एक वैकेंसी है ग्रेजुएट और साथ ही जिन्होंने मास्टर डिग्री कर रखी है लाइब्रेरी साइंस या लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस और इक्विवेलेंट जो भी है उनके लिए ये recruitment है, जिसमें कि आपके लिए अठारह से पैंतीस साल तक की एज लिमिट और जिसमें कि लेवल सेवन का ही पे मैट्रिक्स देखने को मिल जाता है। टेक्नीशियन बी की तो zero zero five, zero six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen and fifteen post code के साथ में एक सौ बयालीस पदों की यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलती है, जिसमें ड्राफ्टमैन बी के लिए भी जीरो सिक्सटीन, जीरो सेवनटीन मिलाकर एक सौ बयालीस पद हो जाते हैं वैकेंसीज, जिसमें कि आपसे S S L C, S S C या फिर मैट्रिकुलेशन कहें तो दसवीं पास जिनसे है और जिन्होंने आई टी आई कर रखी है इन रिलेवेंट एन सी वी टी से रिलेवेंट ट्रेड में, तो इनके लिए अठारह से पैंतीस साल तक की एज और इसी के साथ में लेवल थ्री का पे मैट्रिक्स देखने को मिलता है, जो काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो don't miss this chance and keep subscribe to S N D education for more updates. Fireman A के लिए आपके लिए जीरो ट्वेंटी नाइन जो कि पोस्ट कोड है, तीन वैकेंसीज है। यहाँ पर सिर्फ ओनली दसवीं टेंथ पास ही मांगा गया है, ठीक है, और जिसमें अठारह से पच्चीस साल तक की एज लिमिट मांगी गई है। लेवल टू का पे मैट्रिक्स देखने को मिलेगा। और साथ ही अब बात कर लें आपकी कुक और light vehicle driver A and heavy vehicle driver A, इनके लिए zero twenty eight, zero thirty and zero thirty one post code देखने को मिल जाता है। चार वैकेंसी कुक की है, छः वैकेंसी लाइट व्हीकल ड्राइवर के लिए है और दो वैकेंसी हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए है। इनके अंदर आपसे रिलेवेंट ट्रेड मांगा में जो है आपसे एक्सपीरियंस मांगा गया है, जो कि दसवीं प्लस सिर्फ और एक्सपीरियंस के बेसिस पर ही आपका सिलेक्शन होगा। साथ ही यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपके लिए कुक के लिए पाँच साल का मांगा गया है, तीन साल का जो कि लाइट व्हीकल ड्राइवर का आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए, और हैवी व्हीकल वाले के लिए पाँच साल का experience out of minimum three year heavy vehicle driver licence आपके पास में होना ही चाहिए। Balance period driving experience of light motor vehicle, ये सब आपके पास में यदि है तो अठारह से पैंतीस साल तक की एज लिमिट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। लेवल टू का आपको पे मैट्रिक्स देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी यहाँ पे डिटेलिंग आपको दे दी गई है, एज लिमिट भी काफ़ी ज़्यादा है। इसी के साथ में यहाँ पे कहा गया है कि एक सौ सत्तावन वैकेंसीज, जिसमें कि technician B, draughtsman, cook, fireman A, light vehicle driver and heavy vehicle driver, इसमें से चौबीस पद जो है वो एक्स सर्विसमैन के लिए वैकेंसी रिजर्व की गई है। और साथ ही दो सौ उन्नीस वैकेंसी ऑफ टेक्निकल जो आपको असिस्टेंट है और scientific assistant, library assistant, technician B, draughtsman B, cook, fireman A, light vehicle driver and heavy vehicle driver के लिए यहाँ पर चौदह वैकेंसी रिजर्व की गई है for the P W D candidates, यानी कि फिजिकली हैंडीकैप जो हैं उनके लिए यहाँ पर रिजर्व की गई है फोर्टीन वैकेंसीज, ठीक। और इसी के साथ में डिटेल्ड नोटिफिकेशन भी आपका वेबसाइट पे जैसे ही आएगा तो हम उस पर भी बात करेंगे।
यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि आपको ऑफिशियल वेबसाइट भी बता दिया गया है कि isro dot G O V dot in पर जा सकते हैं या फिर आप U R S C dot G O V dot in पर भी जा सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई डेट जो है आपका सत्ताईस जनवरी 2024 से 16 फरवरी 2024 तक है, जिसमें कि आपका लास्ट डेट ऑफ रिसिप्ट जो रहेगा वो 16 फरवरी 2024 तक का दिया गया है। चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।